इस बार के लड़ाई तो आप उतार चड़ा वले रही आपकी पहले तो बहुत बहुत शुक्री आपका कि आपने हम सब को यहां बुलाया और ये दिन मेरे लिए बहुत हमेशा मेरे जहन में रहेगा क्योंकि ये पूरे टूर्णामिंट में मैं वो कॉंट्रिवूशन नहीं कर पाया जो मैं करना चाहता था और एक समय पे मैंने रहूल भाई को भी बोला कि मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नयाई नहीं दिया अभी तक तो इन्होंने मुझे बोला कि जब situation आईगी तो मुझे भरोसा है कि तुम perform करोगे तो ये conversation हमारी हुई थी और जब हम खेलने भी गए तो मैंने पहले ही रोहित को बोला क्योंकि मेरा जैसे tournament गया था मुझे इतना confidence नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था कि वैसी batting हो सकीगी जैसी मैं करना चाहता हूं तो जब हम खेलने गए मुझे पहले चार बॉलों में तीन चौके मिले तो मैंने इसको जाके बोला मैंने का यार ये क्या game है ये मतलब एक दिन ऐसे लगता है एक run नहीं बनेगा और एक दिन आप जाते हैं और सब कुछ होने लगता है तो तो हाँ पर मुझे फील हुआ कि और इस्पेशली जब हमारी विक्टे गिर गई कि वो situation मुझे अपने आपको surrender करना है टीम के लिए क्या ज़रूरी है इस समय पे सिर्फ वो ही मेरे focus में था और मुझे ऐसा feel हुआ कि वो मुझे जो zone में डाला गया अब वो मैं किस वज़े से डाला गया वो explain करना मुश्किल है बट मुझे ऐसा feel हुआ कि बिलकुल मैं उस moment में बंद गया और बाद में मुझे समझ आया कि जो चीज होनी होती है वो किसी भी तरीके से होती है तो यह होना ही था मेरे साथ टीम के साथ अगर आप मैच भी देखें जिस तरीके से मैच जीते एंड में जो situation थी हम लोगों ने एक एक बॉल को जिया एंड में जहां से मैच पल्टा और ह एक एक बॉल करके एक बॉल करके वो एनरजी फिर बनी तो मुझे खुशी इस बात की कि मैं इतने बड़े दिन में कॉंट्रिब्यूट कर पाया टीम के लिए एक मुश्किल समय के बाद और वो पूरा दिन जैसे गया हमारा और जिस तरीके से हम जीते हैं जैसे मैंने बुल कि कि टोटल आपका 75 और बाद में एकनम 76 तो कभी कवार ये पल होती है जब सब लोग कहते हैं तुम भी कर लोगे हैं वो भी एक बाद करा करते हैं ड्राविंग फोर्ट बन जाता है लेकिन परिवार से में जैसे क्या रियक्शन आया होगा है जब 75 में दबे रहते थे थे ची बात यह थी सर यहां टाइम का डिफरेंस जादा है तो परिवार से जादा बात नहीं मेरी मम्मी जादा टेंशन ले लेती है पर एक ही मतलब जो भी मैं करने की कोशिश कर रहा था हो नहीं पा रहा था तो मुझे यही लगा कि जब आप अपनी तरफ से इतनी और आपको यह लगता है कि मैं कर दूँगा तो कहीं नहीं आपका अंकार उपर आ जाता है तो फिर खेल आपस दूर चला जाता है तो वही छोड़ने की जरूरत थी और जैसे मैंने का कि गेम की सिच्वेशन ही ऐसी बन गई कि मेरे लिए जगा ही नहीं थी अपने अंकार को उपर रख यह वही जा कहीं है तो बिएस झाल गलाब बादे दूरत चल्वाट नहीं आपस भऽेशन ही चल्य।